हेलो मेरे प्यारे बच्चे, कैसे हैं आप सब? मैं Arun कुमार और आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ डिस्कशन कर रहे होंगे जुलाई माह के करंट अफेयर के बारे में और जुलाई माह के टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस को मैं डिस्कस कर रहा हूँगा आप लोगों के साथ। तो बच्चे, ये टॉप हंड्रेड वो क्वेश्चन है जो आपको एग्ज़ाम में फ़तेह करा रहे होंगे, आपके एग्ज़ाम के लिए बड़े हेल्पफुल साबित हो रहे होंगे। आगामी परीक्षा जैसे पैट का एग्ज़ाम आने वाला है यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से, और भी पीसीएल का एग्ज़ाम जैसे आने वाला है, दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल का एग्ज़ाम आने वाला है, और भी बहुत सारे एग्ज़ाम जो कि जनरली वे में आप दे सकते हैं। तो उन एग्ज़ाम्स के लिए इतना ज़्यादा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बेहिसाब, मतलब हंड्रेड क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन ऐसे रख दिए हैं जो बिल्कुल एकदम निचोड़ के हैं, जुलाई माह के हैं, सौ के सौ क्वेश्चन ये बड़े काम के हैं भैया। तो इन क्वेश्चन को लास्ट तक देखिएगा, समझिएगा एक एक पॉइंट को कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। ऐसे ही सवाल मिल जाएगा, इस बात की मैं गारंटी के रूप में यहाँ से आपको दे सकता हूँ। ठीक है, सवाल पहला देख लो क्या कहता है कि 200 मीटर में तीसरी सबसे तेज भारतीय महिला धावक कौन बनी है? 200 मीटर में, मतलब 200 मीटर में पूछ रहा है, तो भैया तीसरी सबसे, तीसरी पूछा है तो तीसरी कौन है बच्चे? धनलक्ष्मी है। यहीं से याद कर लो, पहले नंबर पर सरस्वती साहा है, दूसरे नंबर पर हिमा दास हैं और तीसरे नंबर पर धनलक्ष्मी है, जो कि सबसे तेज भारतीय महिला धावक हैं 200 मीटर के एरिया में, या एरिया तो नहीं कहेंगे, पाथ में कहेंगे, पथ में, है ना। चलिए बेहतर, बहुत बेहतर। अगले प्रश्न को देख लेते हैं। कहता है कि क्यो सानवो मेमोरियल 2022 में डिस्क थ्रो में गोल्ड किसने जीता है, स्वर्ण किसने जीता, सवाल ये पूछ रहा है। तो बच्चे मेरे याद रखेंगे, नवजीत ढिल्लो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। डिस्क थ्रो यानी कि जो चक्का फेंक होता है, चक्का फेंक, उसमें गोल्ड जीता है किसने? नवजीत ढिल्लो ने। अब सर क्या सौ के सौ क्वेश्चन हम इस वीडियो में कर लेंगे? ना मेरे बच्चे, इस वीडियो में हम 50 क्वेश्चन ही डिस्कस कर रहे होंगे, बाकी के जो 50 क्वेश्चन हैं वो अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। मतलब ये पार्ट फर्स्ट है और हम पार्ट टू में डिस्कस कर रहे होंगे बाकी के रेस्ट क्वेश्चंस को, यानी कि जो बचे हुए 50 क्वेश्चन और हैं। और जिस तरह से यहाँ डिस्कशन हो रहा है वैसे वहाँ डिस्कशन होगा दूसरे पार्ट में। इसके बाद आपको मिल जाएगा, बैक टू बैक मिलेगा, बेफिक्र रहे। और बच्चे मैं बता दूं कि आप इन क्वेश्चंस के पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन वो कैसे होगा, कहां से होगा, ये सारी बात मैं पार्ट टू में कर रहा हूँ। इस बार मैं कुछ नहीं बताने वाला, मतलब 100 क्वेश्चन एक साथ ही पीडीएफ में मिल जाएंगे, बेफिक्र रहो जो। ठीक है बच्चे, चलो अगला प्रश्न देख लेते हैं। लेकिन पार्ट टू के लिए तो क्या करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर लें पार्ट टू देखने के लिए, और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना आप शेयर कर देंगे। ठीक है, वीडियो को क्या कर देंगे बच्चे, शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो लोग भी करंट अफेयर के नॉलेज को गेन कर सकें।
ठीक है, शेयर करने से क्या फ़ायदा होगा भैया, कमेंट भी करना है, कमेंट भी करना है, ये भी ध्यान रखना। शेयर कमेंट करने से क्या फ़ायदा होगा, मुझे समझ आएगा कि हाँ मेरी मेहनत आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, मेरी मेहनत को लेकर अगर सपोर्ट कर रहे हैं तभी दूसरे पार्ट को और अच्छे से मैं प्रोवाइड करा पाऊंगा, है ना। चलिए प्रश्न देखें फिलहाल कि मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब किसने जीता है। यहाँ 2022 भी लिखा हुआ मिल रहा होगा। तो 2022 का खिताब किसने जीता है बच्चे? खुशी पटेल हैं, कहाँ की? गुजरात की। गुजरात की हैं अपने भारत में खुशी पटेल। अच्छा, दूसरे नंबर पर यहाँ पर रही हैं कौन? वैदेही डोंगर, जो कि यूएसए की रहने वाली हैं, ठीक है। और तीसरे नंबर पर रही हैं श्रुतिका माने, ये श्रीलंका की रहने वाली हैं, तीसरे नंबर पर रही हैं मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड के खिताब में। आप लोग बेहतर तरीके से जानते हैं। अच्छा, मैं आपसे अगर पूछने लग जाऊं कि पहली मिस यूनिवर्स भारत की तरफ से कौन थी और कब बनी, कमेंट में छाप दो जल्दी फटाफट से, कमेंट करके बता दो कि कौन थी पहली मिस यूनिवर्स, ठीक है। और ये भी बताना कि पहले मिस वर्ल्ड भारत की तरफ से कौन बनी है, पहली भारतीय मिस वर्ल्ड। दोनों चीजें कमेंट में बताएं जल्दी से, मैं वेट करूंगा आपका। आगे प्रश्न देखो, पलोनजी मिस्त्री का निधन हो गया, वह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो बच्चे याद रखेंगे बिजनेस टाइकून थे पलोनजी मिस्त्री। हाँ जी, टाटा कंपनी का नाम तो आपने सुना है, टाटा, रतन टाटा वाली टाटा, उसमें शेयर होल्डर के रूप में यहाँ पर ये वर्क कर रहे थे, मतलब वहां पर शेयर होल्डर थे, इन्होंने अपना शेयर लगा रखा था, अपना अंश लगा रखा था अट्ठारह प्रतिशत से भी अधिक। और भी इनके बहुत सारे बिजनेस थे। तो काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिजनेस टाइकून है पलोनजी मिस्त्री, निधन निधन हो गया है। प्रश्न देखें अगला कि केंद्रीय कृषि मंत्री N S Tomar, N S Tomar का फुल फॉर्म है नरेंद्र सिंह तोमर ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किया है? तो बच्चे हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन कहाँ किया गया है? आपके नागालैंड में किया गया है। इस बात को आप याद रख लेंगे, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा, ठीक है। नरेंद्र सिंह तोमर कृषि मंत्री हैं केंद्रीय दर्जे के। अगले प्रश्न में पूछा है कि किस जिले के मीनार को हाल ही में राजस्थान की नई आर्द्र भूमि के रूप में अधिसूचित किया गया है? आर्द्र भूमि का मतलब क्या होता है बच्चे? वेटलैंड होता है। तो वेटलैंड के रूप में अधिसूचित किया गया है। मीनार किस जिले का है? राजस्थान का है वैसे तो। तो राजस्थान में एक जिला है उदयपुर, उदयपुर के अंदर एक शहर है मीनार, वहां पर आर्द्र भूमि के रूप में उसको लिस्टेड किया गया है, अधिसूचित किया गया है, जिसके बाद से वो रामसर स्थल बन जाएगा। जितने भी ये आर्द्र भूमियां वगैरह होती हैं वो रामसर स्थल भी बन जाती हैं, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखें, हाल ही में किसने the life and the times of George Fernandes, George Fernandes कौन है? ये कांग्रेस के एक व्यक्ति हैं जॉर्ज फर्नांडीज, इनकी लाइफ एंड टाइम्स के बारे में एक पुस्तक लिखी है, तो वो किसने लिखी है बच्चे? राहुल रामगुंडम ने लिखी है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा राहुल रामगुंडम।
अरे आपको समझ में आ रहा है ना प्रश्न? अगर समझ में आ रहा है जल्दी से फटाफट से शेयर मारा जल्दी से अपने दोस्तों के साथ, हैं। चलो अगला प्रश्न देखो, किस केंद्रीय मंत्री के डाक विभाग के ई लर्निंग पोर्टल डाक कर्मयोगी का शुभारंभ किया है? किस केंद्रीय मंत्री ने किया है? यहाँ पर क्या बच्चे मंत्री ने लिखा हुआ है, तो किस मंत्री ने किया है? तो यहाँ पर हो जाएगा अश्विनी वैष्णव इसका आंसर। ये संचार मंत्री हैं, जानते होंगे आप लोग, संचार मंत्री हैं, कम्युनिकेटिव मिनिस्टर हैं, कम्युनिकेशन के मिनिस्ट्री इनके पास है। अगले प्रश्न को देखो, इयोन मॉर्गन ने अपनी सेवानिवृत्ति की पुष्टि की है, वह निम्नलिखित में से किस देश के क्रिकेटर हैं? तो इयोन मॉर्गन, बच्चे ध्यान रखेंगे, ये क्रिकेटर हैं कहाँ के? इयोन मॉर्गन इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं, इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं। इनके पास कप्तानी भी रही है, कब से? जून 2015 से, जून 2015 से अब तक, यानी कि july 2022 तक, जब तक इन्होंने रिटायरमेंट का अनाउंसमेंट किया है, घोषणा की है, ठीक है। जून 2015 से july 2022 तक, 22 तक कैप्टन भी रहे। जुलाई में ही इन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा कर डाली कि भैया अब हम रिटायर हो रहे हैं, अब अपने बस की नहीं। 35 साल का लौंडा है जबकि, ज़्यादा नहीं, चलो होता है क्रिकेट में रिटायरमेंट सही समय से ले लिया जाता है। अगले प्रश्न में देखें कि किस देश ने स्वतंत्रता के 75वें वर्ष पर भारतीय छात्रों को 75 छात्रवृत्ति देने की घोषणा की है। 75वें वर्ष पूरे हो रहे हैं, आप जानते हैं स्वतंत्रता के लिए, तो वो किसने हमें, अच्छा किसने हमें तानाशाही, हमारे तानाशाही कह रहा हूँ, किसने हमें रूल किया था, कि कौन शासक रहा था हमारे ऊपर? ब्रिटेन के लोग हैं, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग। उसके बाद पूरा ग्रुप हावी हो चुका था, अंग्रेजों ने हमारे ऊपर कब्जा किया, तो ब्रिटेन ने ही ये घोषणा कर दी कि भैया 75 छात्रवृत्ति देंगे हम भारतीय छात्रों को, 75वें वर्ष एक गिफ्ट के रूप में दे रहे हैं, रिलेशन अच्छे करने इसलिए दे रहे हैं, और कुछ नहीं, बड़ी बात नहीं। लेकिन फिर भी एक अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है कि किस देश द्वारा दिया जा रहा है, तो ब्रिटेन द्वारा दिया जा रहा है। ठीक है बच्चे, अगला प्रश्न देख लें आप। आगामी तीन महीनों के लिए भारत के अटॉर्नी जनरल के रूप में पुनः नियुक्त किया गया है किसे? बच्चे पुनः का मतलब क्या है कि रीअपॉइंट किया गया है, दोबारा से अपॉइंट किया जा रहा है। जाहिर सी बात है पुनः नियुक्त किए जा रहे हैं मतलब पहले भी रहे होंगे, और जब पहले भी रहे होंगे तो कौन है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया? तो के के वेणुगोपाल, और इन्हीं इन्हीं को तीन महीने के लिए इनका टर्म बढ़ा दिया जा रहा है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लो। ब्रिक्स के रूप में जानी जाने वाली उभरती अर्थव्यवस्था के समूह में सदस्य बनने के लिए किस देश ने एक आवेदन प्रस्तुत किया है? तो बच्चे ईरान और अर्जेंटीना इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए एंड बी। ब्रिक्स आप जानते हैं, ब्रिक्स क्या है? पांच देशों का समूह है, ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका।
अच्छा, इसकी समिट, इसकी जो समिति है, आ, समिति कह रहा हूँ, इसका जो मीटिंग है वो कहाँ हुई थी? तो 2021 में इंडिया में हुई थी, लेकिन 2022 में हुई है कहाँ? चाइना में, मई में हुई थी 2022 में चाइना में। ध्यान रख लेना, पूछा गया सवाल है लेखपाल में। हाँ जी, लेखपाल में पूछा था सवाल कि 2022 की समिट कहाँ हुई है, तो बच्चे याद रख लेंगे ब्रिक्स में हुई है, ब्रिक्स के चाइना में हुई है। ठीक है, 2022 की समिट कहाँ हुई थी? चाइना में हुई थी। और अगर पूछ लिया जाए कि 2023 की कहाँ होने वाली है, तो 2023 की हो जाएगी साउथ अफ्रीका में। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। अच्छा, एक चीज अब ये बता दो कि ब्रिक्स में अगर ईरान और अर्जेंटीना जुड़ जाएंगे तो ये ब्रिक्स क्या बन जाएगा? ये ब्रिक्स बन जाएगा बच्चे ब्रिक्सिया। ये क्या बन जाएगा? ब्रिक्सिया बन जाएगा। इस तरह से ये हो जाएगा। आई से मतलब हो जाएगा ईरान का, ए से मतलब अर्जेंटीना का हो जाएगा। कितना सिंपल। चलिए अगला प्रश्न, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले का नया नाम क्या होगा? बच्चे नया नाम मतलब नाम बदला जा रहा है औरंगाबाद जिले का, संभाजी नगर कर दिया जा रहा है, july 2022 में कर दिया गया है। आप जानते हैं उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री हुआ करते थे कहाँ के? उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री हुआ करते थे कहाँ के बच्चे? महाराष्ट्र के। और इन्होंने ही जाते जाते नाम बदल डाला, औरंगाबाद का संभाजी नगर कर दिया। अच्छा, एक एयरपोर्ट का नाम और बदला है। पहले एयरपोर्ट, एक एयरपोर्ट हुआ करता था नवी मुंबई एयरपोर्ट। उस नवी मुंबई एयरपोर्ट का नया नाम क्या है? अगर ऐसे सवाल आपसे पूछने लग जाए तो ध्यान रखेंगे, नवी एयरपोर्ट का नया नाम है DV Patil. DV Patil, DV Patil इसका नाम रखा गया है। ठीक है, डीवी पाटिल इसका नाम रखा गया है, समझ रहे हैं ना। तो नवी एयरपोर्ट का नाम भी बदला है डीवी पाटिल, और औरंगाबाद जिले का नाम भी बदला है संभाजी नगर। ये औरंगाबाद वही है जहां पर बीवी का मकबरा बना हुआ है। ठीक है बच्चे, चलिए अभी फिलहाल में मुख्यमंत्री कौन बने हैं महाराष्ट्र के, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे। मतलब आप कमेंट में इस क्वेश्चन का आंसर देंगे कि नए मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में कौन बने हैं। और विधानसभा सीट मैं आपको बता दूं तो 288 है महाराष्ट्र में, आगे डिस्कशन करने वाले हैं विधानसभा अध्यक्ष को लेकर भी। प्रश्न देखें कि निम्नलिखित में से किन दो देशों को नाटो में शामिल किया गया। नाटो क्या है? नाटो एक ग्रुप है, 30 देशों का एक ग्रुप है, 30 सदस्य देश हैं नाटो में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो बच्चे याद रखेंगे चार अप्रैल, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हुई है। ठीक है, नाटो की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस को हुई है। फिनलैंड और स्वीडन ने, फिनलैंड और स्वीडन को आमंत्रित किया गया है कि आप भी नाटो के सदस्य बन जाओ, आ जाओ आ जाओ, हमारे मेंबर बन जाओ। 30 से 32 हो जाएंगे, हैं, 30 से 32 हो जाएंगे अब हम, ऐसे ऐसे याद रख सकते हैं। चलिए बच्चे अगला प्रश्न देख लेते हैं। दुनिया के सबसे बड़े नवाचार केंद्र टी हब, टी का मतलब है टेक्नोलॉजी, हब 2.0 का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? टेक्नोलॉजी से संबंधित बात आ रही है, हैदराबाद से बच के कहाँ जाएगा है टेक्नोलॉजी। प्रौद्योगिकी के लिए ये इसको स्टार्ट किया जा रहा है, प्रौद्योगिकी के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए, है ना बच्चे। अगला प्रश्न देख लो, आ जाओ। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन कह दें तो कोई बुराई है क्या? नहीं। और इसको अगर शॉर्ट में हम इसरो कह दें तो कोई दिक्कत है? बिल्कुल नहीं है। तो भैया इसरो की बात है ओवरऑल, है। इसरो कह रहा है कि किस देश के तीन उपग्रहों को rocket P S L V C fifty द्वारा लॉन्च किया गया है, सी फिफ्टी थ्री द्वारा लॉन्च किया गया है। तो सिंगापुर के तीन रॉकेट थे जिनको पी एस एल वी ने लॉन्च किया है अपने भारत के इसरो के द्वारा। पी एस एल वी का फुल फॉर्म अगर मैं बताऊं आपको तो बच्चे polar satellite, polar satellite launcher vehicle इसका फुल फॉर्म है, लॉन्चर व्हीकल इसका फुल फॉर्म है। पोलर का मतलब होता है ध्रुवीय, सैटेलाइट का उपग्रह, और ध्रुवीय उपग्रह जब भी छोड़ा जाता है, ध्रुव पृथ्वी के कितने हैं बच्चे? तो दो ध्रुव हैं, नॉर्थ और साउथ। और जब भी ध्रुवीय उपग्रह छोड़ा जाता है तो वो पी एस एल वी के द्वारा छोड़ा जाता है। सीरीज चेंज हो सकती है, अगली हो सकती है, पिछली हो सकती है, लेकिन पी एस एल वी का मतलब आप समझ में आ गया होगा। चलिए समझ में आया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दें। क्वेश्चन कह रहा है कि फर्डिनांड मार्कोस जूनियर ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो बच्चे फिलीपींस के राष्ट्रपति बने हैं फर्डिनांड मार्कोस जूनियर, याद रख लेंगे। प्रश्न, कौन सा खिलाड़ी चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? तो बच्चे नोवाक जोकोविच पहला खिलाड़ी ऐसा बन चुका है जिसने चारों ग्रैंड स्लैम, चारों ग्रैंड स्लैम कौन कौन से होते हैं? एक यूएस ओपन होता है, आप जानते हैं, एक फ्रेंच ओपन होता है, फ्रेंच ओपन, एक ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन, एक होता है विंबलडन। तो विंबलडन इस तरीके से आप विंबलडन, ठीक है। तो ये चार ओपन हैं, ग्रैंड स्लैम हैं, जिनमें चारों में अस्सी में जीत के पहला खिलाड़ी बना है नोवाक जोकोविच।
प्रश्न 19, किस राज्य सरकार ने काशी यात्रा योजना शुरू की? इस परियोजना के तहत क्या होगा? तीस हजार तीर्थयात्रियों में से प्रत्येक को पांच हजार रुपए की नगद राशि दी जाएगी। तो बच्चे ये कर्नाटक राज्य ने शुरुआत की है काशी यात्रा योजना की। प्रश्न 20, नीति आयोग और प्रौद्योगिकी सूचना पूर्वानुमान और आकलन परिषद के अनुसार किस वर्ष तक इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहनों को पूरी तरह से भारतीय बाजार में शामिल कर लिया जाएगा? इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहनों की बात चल रही है मेरे बच्चे, तो ध्यान रखेंगे 2026-27 इसके लिए आंकड़ा दिया गया है नीति आयोग और किसके द्वारा? तो नीति आयोग और प्रौद्योगिकी सूचना पूर्वानुमान और आकलन परिषद के द्वारा, जिसे शॉर्ट में टी I F A C कह सकते हैं। ठीक है, नीति आयोग भारत का थिंकर टैंक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखें, Hurun India future unicorn index 2022 के अनुसार भारत में अगले दो से चार वर्षों के भीतर 25 शहरों में कितने यूनिकॉर्न होंगे? तो मेरे बच्चे 122 यूनिकॉर्न हो जाएंगे, ऐसा इन्होंने कहा है। कब तक? अगले दो से चार वर्षों के भीतर। अब भैया यूनिकॉर्न क्या होता है ये बात हमें बताते चलो, तो मैं आपको बता देता हूं बच्चे, यूनिकॉर्न का मतलब होता है निजी, एक मतलब एक बिजनेस से रिलेटेड एक टर्मिनोलॉजी है, एक वर्ड है, एक शब्द है बिजनेस सेक्टर का, कि जब निजी कंपनी का या ऐसी कोई भी स्टार्टअप निजी कंपनी जिसकी कुल आय या जिसका नेट वर्थ कितना एक बिलियन से अधिक हो जाता है, तो बच्चे उस कंपनी को हम यूनिकॉर्न कह देते हैं। एक बिलियन का मतलब क्या, एक करोड़ है, तो एक करोड़ से अधिक, एक बिलियन डॉलर, डॉलर में बात होती है, एक बिलियन डॉलर से अगर अधिक हो जाता है, more than one billion dollar हो जाता है, तो उस कंपनी को हम यूनिकॉर्न कह देते हैं। और इसी तरह से एक करोड़ डॉलर कह सकते हैं ना हिंदी में, तो यूनिकॉर्न क्या होता है समझ आया? कितने यूनिकॉर्न होंगे? 122 यूनिकॉर्न हो जाएंगे भारत में। प्रश्न देखो कि किसे गैल के अगले अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? तो बच्चे संदीप कुमार गुप्ता इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। गैल का मतलब क्या है? Gas authority, authority India limited, India limited, ठीक है, अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड। ये गैस का फुल फॉर्म है, भारत की महानवरत्न कंपनी में से एक है गैल, गैस नहीं गैल। संदीप कुमार गुप्ता इसके नए अध्यक्ष नामित किए गए। प्रश्न देखो, C I I quality Ratna award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो मेरे बच्चे याद रखेंगे अशोक सुत्ता को सम्मानित किया गया है। Who was that businessman?
ठीक है, बिजनेस, बिजनेस की स्पेलिंग विस्पेलिंग देख लेना है, बिजनेस पर्सन है अशोक सुत्ता, बस इतनी बात याद रखो। क्वालिटी रत्न अवार्ड 2021 से इनको सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न देख लो मेरे बच्चे, इजराइल के चौदहवें प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो बच्चे येर लेपिड बने हैं इजराइल के चौदहवें प्रधानमंत्री। अगला प्रश्न, भारत के सबसे बड़े तैरते सौर संयंत्र को किस स्थान पर पूर्ण कार्यात्मक बनाया गया है? तो ये बनाया गया है रामगुंडम में। कहाँ है रामगुंडम बच्चे? तेलंगाना में है, याद रख लेना। प्रश्न 26, ओलंपिक चैंपियन नीरज चोपड़ा ने हाल ही में किस टूर्नामेंट में अपना ही राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा है? तो डायमंड लीग में तोड़ा है। बच्चे इनका राष्ट्रीय रिकॉर्ड मैं अगर बताऊं आपको तो पहले था 89.30 मीटर, मतलब 89.30 मीटर तक इन्होंने क्या किया था, जेवलिन थ्रो किया था। और अब जो इनका राष्ट्रीय रिकॉर्ड है वो 89.94 मीटर है। जी हाँ, अब बढ़ गया है और ज़्यादा लंबी दूरी तक इन्होंने जेवलिन को थ्रो किया है। इस बात का मतलब ये है। ठीक है, बात समझ आ रही है ना बेहतर तरीके से। चलिए मेरे बच्चे अगला प्रश्न देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? International weight lifting federation IWF, तो मोहम्मद जलूद इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर 28, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में डिजिटल इंडिया वीक 2022 का उद्घाटन किया है? तो कर्नाटक, गुजरात, गुजरात के गांधीनगर में किया है। ठीक है बच्चे, याद रहेगी बात, गांधीनगर में किया है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लो। अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है बच्चे 3 जुलाई को। पहली जुलाई को क्या मनाया जाता है? डॉक्टर्स डे मनाया जाता है पहली जुलाई को। पहली जुलाई को ही मनाते हैं सीए दिवस, सीए डे। पहली ही जुलाई को मनाते हैं जीएसटी दिवस, है ना। लेकिन मुझे जुलाई के पूरे लिस्ट तैयार करके दे दो कमेंट बॉक्स में जल्दी फटाफट। तुम लोग भी तो कुछ करो, सारे काम मैं ही करूंगा। अगला प्रश्न देखो, यूएन बोले तो संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस वर्ष तक भारत की शहरी आबादी 675 मिलियन तक पहुंचने की उम्मीद है? भैया 2035 तक। और एक रिपोर्ट के अनुसार तो कह दिया गया है कि 2023 तक भारत की जो जनसंख्या है वो विश्व की सबसे बड़ी जनसंख्या हो जाएगी, मतलब चीन को भी पीछे छोड़कर हम आगे निकल जाएंगे। हैं, कितने एक्सपर्ट हो रहे हैं। चलो अगला प्रश्न देखो, आज़ादी के अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में 75 पेड़ों की स्थापना के साथ स्वच्छ गंगा के राष्ट्रीय मिशन ने किस नदी के काली नदी, कालिंदी सॉरी कालिंदी कुंज घाट पर नमामि गंगे अमृत वाटिका की स्थापना की? तो याद रखेंगे यमुना, कहाँ पर? दिल्ली में। ठीक है, अच्छा एक चीज समझो अब, कालिंदी कुंज घाट किस नदी की घाट है? तो यमुना का घाट है। कौन सी योजना अमृत वाटिका, नमामि गंगे अमृत वाटिका है, किस हिस्से में? पिछहत्तरवीं वर्षगांठ में अमृत आज़ादी के और पिछहत्तर पेड़ों के साथ ये योजना मनाई गई है। अगला प्रश्न देख लो, असम के डिब्रूगढ़ से तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक चलने वाली कौन सी एक्सप्रेस ट्रेन देश में सबसे लंबा रेल मार्ग है? तो वो है बच्चे विवेक। अच्छा आप लोग जानते हैं ना असम कहाँ, तमिलनाडु का कन्याकुमारी कहाँ है, दोनों के बीच में अंतर कितना है जानते हो बच्चे? दोनों के बीच में अंतर है चार हजार किलोमीटर। जी हाँ, चार हजार किलोमीटर। अच्छा रफली डायग्राम, डायग्राम कहें, मैप कह देते हैं। रफली मैप मैं आपको बना के दिखा दे रहा हूँ, रफली है ना, रियल में इसको कंसिडर ना करें, अभी हम ऐसे ही रफली बना देते हैं इस तरह से, ठीक है। ये हमने बना दिया अपने इंडिया का मैप। यहाँ पर है असम और यहाँ है तमिलनाडु का, ये तमिलनाडु का कन्याकुमारी। तो असम से तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक ये रेल मार्ग जा रहा है कुछ इस तरह से, ऐसे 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 जा रहा है, ठीक है। तो इसकी 4000 किलोमीटर की इसकी क्या है बच्चे, 4000 किलोमीटर की इसकी लंबाई है। और याद रखेंगे कि ये भारत के नौ राज्यों से होकर गुजरता है। विवेक एक्सप्रेस ट्रेन है जो कि इस रेल मार्ग से गुजर रही है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लो, QS best student cities ranking 2023 के अनुसार कौन सा शहर भारत के सर्वोच्च रैंक वाले छात्र शहर के रूप में उभरा है? तो वो है बच्चे मुंबई। कौन सा? मुंबई। अगर हम विश्व की बात करें तो विश्व में पहला कौन सा है? तो वो है लंदन, ठीक है। विश्व में पहला कौन सा है बच्चे? तो वो है लंदन। और अपने भारत का पहला कौन सा है? मुंबई। वहाँ के रहन सहन, स्टूडेंट के लिए फैसिलिटीज़, ये सारी सिचुएशंस कंसीडर की जाती हैं, उसके हिसाब से हम बेस्ट स्टूडेंट के लिए शहर ढूंढ रहे होते हैं, ठीक है। प्रश्न देखो, तटीय सेना के डिजर्ट कॉर्प ने किस राज्य में सीमा और तटीय सुरक्षा के पहलुओं पर सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया? तो बच्चे कहाँ? राजस्थान। तो तटीय सुरक्षा के पहलुओं पर किस राज्य की सीमा में? तो राजस्थान की सीमा में। किसने किया है? भारतीय सेना ने, यानी कि इंडियन आर्मी ने किया है, ठीक है, इंडियन आर्मी ने किया है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, किस भारतीय राज्य ने नारी को नमन इस तरह से नाम से एक नई योजना की शुरुआत की है? तो बच्चे ये की है हिमाचल प्रदेश ने, एचपी ने। कौन है एचपी के सीएम? सीएम मैं बताऊंगा, गवर्नर तुम बताओगे, ठीक है। सीएम है बच्चे जयराम ठाकुर। जल्दी से फटाफट से कमेंट में मुझे बता दो हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है।
ठीक, question number 36, Oscar academy 2022 के सदस्य बनने के लिए किस अभिनेत्री और अभिनेता को आमंत्रित किया गया है? तो काजोल और सूर्या को। और बच्चे इसी के पार्ट टू में मैं आपको बताने वाला होऊँगा कि सूर्या और अजय देवगन को एक बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में। तो काजोल के पति कौन है आप जानते हैं, अजय देवगन, और सूर्या तो सूर्या, ये और वो दोनों एक ही व्यक्ति हैं। सूर्या, इनकी फिल्म है कौन सी? पोट्टरी मरारू, इस तरह से फिल्म का नाम है। जय भीम फिल्म भी इन्हीं की है और इस फिल्म में जो हीरो हैं वही है सूर्या, है वही है ना, हाँ शायद वही है, शायद नहीं पक्का वही है। ठीक, तो इनको ये अवार्ड दिया गया और इन्हीं की फिल्म बेस्ट फिल्म चुनी गई है पोटारी मरारू, जिसमें एरोप्लेन वाली कहानी है। ठीक है, प्रश्न देखें नंबर सैंतीस, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट में एक ओवर में अधिकतम रन बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? बच्चे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट टॉप हंड्रेड में करा रहा हूँ। तो जसप्रीत बुमराह ने बनाया है। कितने एक ओवर में इन्होंने बनाए हैं बच्चे? पैंतीस रन। देखो टेस्ट क्रिकेट की बात चल रही है, हाँ ध्यान रखना। जसप्रीत बुमराह ने रिकॉर्ड तोड़ा है इन्होंने ब्राउन लारा का, ठीक है, ब्राउन लारा का। क्वेश्चन देखें, अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला न्यायाधीश कौन बनी है? तो बच्चे अश्वेत महिला, अश्वेत का मतलब जानते हैं ना आप, कलर जिनका थोड़ा सा चेंज होता है, अलग कलर होता है, कह सकते हैं आप ब्लैक कलर की होती है ना। तो केतन, केतनजी ब्राउन जैक्सन ये पहली महिला अश्वेत महिला है, कहाँ की? अमेरिकी के सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीश। ध्यान रखना, बड़ा अच्छा सवाल है। और ये देखो यहाँ ब्राउन से आप याद रख सकते हैं, ठीक है, कि अश्वेत हैं, बाकी ऑप्शन में तो नहीं मिलने वाला ब्राउन है, तो ब्राउन से ब्राउन याद रख लेना। अगला प्रश्न देखो कि निम्नलिखित में से कौन फेमिना मिस इंडिया 2022 बन गई हैं? फेमिना की बात चल रही है बच्चे, तो सिनी सेठी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, कर्नाटक राज्य की हैं सिनी सेठी। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, जनवरी 2022 के दौरान किस ऑपरेशन के तहत आरपीएफ बोले तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने सात दशमलव चार जीरो करोड़ रुपए से अधिक मूल्य के नशीले पदार्थों को बरामद किया है? तो एक ऑपरेशन चलाया गया था नार्कोस, कब? जनवरी में चलाया गया था, 2022 में इसकी शुरुआत की गई थी, नार्कोस, याद रखना। हाल ही में किस देश के थिएटर निर्देशक पीटर ब्रूक का निधन हुआ है? बच्चे ब्रूक से याद कर लेना ब्रिटेन, ब्रूक के व्रय से याद कर लेना ब्रिटेन, ठीक है, ये इस देश के हैं, ब्रिटेन काफ़ी फेमस व्यक्ति थे। पीटर ब्रूक थिएटर के निर्देशन, निर्देशक थे, डायरेक्टर थे। बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बड़ी गलत बात है तुम्हारी, है। नीचे लाल बटन है उसको दबा दो जाके जल्दी, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और इसके अगले पार्ट का भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें, आ जाओ जल्दी फटाफट, देखेंगे क्या क्या है वहाँ। प्रश्न देखो, महाराष्ट्र विधानसभा के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो बच्चे राहुल नार्वेकर इनका नाम है, सबसे कम उम्र के माने जा रहे हैं, सबसे युवा माने जा रहे हैं। अच्छा, विधानसभा सीट कितनी है? तो बच्चे 288 हैं महाराष्ट्र में। कौन बने हैं मुख्यमंत्री? एकनाथ शिंदे अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री बने हैं, और भगत सिंह कोश्यारी क्या है वहाँ पर गवर्नर हैं, ठीक है, महाराष्ट्र के। और फड़नवीस, फड़नवीस इस तरह से नाम है, फड़नवीस ये वहाँ पर क्या बने हैं, उप, उप मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है, फड़नवीस। अगला प्रश्न देखो, स्टार्टअप रैंकिंग 2021 के अनुसार कौन सा राज्य सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनकर्ता के रूप में उभरा है? तो बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर है गुजरात और कर्नाटक दोनों, मतलब इस क्वेश्चन का एग्जैक्ट आंसर है ए और बी। स्टार्टअप रैंकिंग 2021 की बात कर रहे हैं, देख लो ध्यान से। प्रश्न देखो अगला, स्थानीय भाषाओं में इंटरनेट और डिजिटल सेवा तक आसान पहुंच को सक्षम करने के लिए किसने डिजिटल इंडिया भाषिनी लॉन्च किया है? तो ताई ने किया है, निर्मला सीतारमण ने किया है, ठीक है, डिजिटल इंडिया भाषिनी ताई ने, ध्यान रख लेना। प्रश्न देखो अगला, भारत ने किस पड़ोसी देश को 75 एम्बुलेंस 70 स्कूल बसें प्रदान की हैं? तो नेपाल को प्रदान की हैं। अपना 75वां आज़ादी का अमृत महोत्सव है, उसी उपलक्ष्य में की गई हैं, दोस्ती को बढ़ाते हुए, ठीक है। जाओ पिछहत्तर पिछहत्तर एम्बुलेंस हम तुम्हें दे रहे हैं, जाओ रोड पे टूटो फूटो, उसके बाद एम्बुलेंस में बैठ के जाओ। अगला प्रश्न देखो, किस कंपनी को 2022 के सबसे पसंदीदा कार्य स्थलों में से चुना गया है? वर्क प्लेस सबसे अच्छा, तो एनटीपीसी लिमिटेड का, बड़ा बढ़िया है, मैं भी जाऊंगा काम करने। अगला प्रश्न देखो, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार 2021 में कितनी प्रजातियों को फॉनल डाटाबेस में जोड़ा गया है? बच्चे फॉनल का मतलब है यहाँ पर जीव, मुझे पता था पूछने वालों कि फॉनल का मतलब क्या है, जीव से मतलब है जीव डाटाबेस में जोड़ा गया है, तो 540 प्रजातियों को, ध्यान रहेगी बात। अगला प्रश्न, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के परिसर में केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने भारत की पहली स्वायत्त नेविगेशन सुविधा तिहान का उद्घाटन किया है? तो बच्चे ये किया गया है आईआईटी हैदराबाद में, ठीक है, आईआईटी हैदराबाद में। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह किसके मंत्री हैं? साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मंत्री हैं, ये आपके संबंधित हैं, राज्य प्रभार के मंत्री हैं, ठीक है, साइंस एंड टेक से संबंधित हैं।
चलिए बच्चे अगला प्रश्न देख लें, आईआईटी गुवाहाटी। अच्छा तिहान का फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ। तिहान का टी का मतलब है टेक्नोलॉजी, आई का इनोवेशन, एच का हब, ए का है आपका, ए का मतलब है क्या है यहाँ पर ऑटोनोमस, ए का मतलब है ऑटोनोमस, एन का मतलब है नेविगेशन। तो technology innovation of, of hub on autonomous navigation इसका फुल फॉर्म है। मत करो यार, नहीं पूछा जाएगा मैं कह रहा हूँ। चलो आगे देखो, पूर्वी समुद्री तट पर भारतीय नौसेना द्वारा कमीशन किए गए उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन का नाम क्या है? तो बच्चे इसका नाम है I N A S three two four. I N A S का मतलब क्या होता है सर? तो इसका मतलब होता है इंडियन नेवल एयर स्क्वाड्रन। हाँ जी बच्चे, इंडियन, मैं लिख देता हूँ, Indian naval, naval air squadron इसका फुल फॉर्म होता है। स्क्वाड्रन को देख लेना, अरे लो मैं हिंदी में लिख देता हूँ स्क्वाड्रन। चलिए नेक्स्ट आगे आ जाओ। किस राज्य ने, ओहो वीडियो का लास्ट प्रश्न है पचास, क्योंकि टॉप फिफ्टी की नहीं टॉप हंड्रेड की हम बात कर रहे हैं, लेकिन टॉप हंड्रेड के लिए आपको पार्ट टू, पार्ट वन में टॉप फिफ्टी है, मतलब पचास पार्ट वन में है और पार्ट टू में भी अगले पचास प्रश्न हैं, कहाँ से इक्यावन से सौ तक। आ जाओ इस वीडियो को देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जल्दी से फटाफट से सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि बहुत सारे नोटिफिकेशन जो कि हैं वो मिस ना हो जाएं। दूसरी बात, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब तो करना ही है, लेकिन इस वीडियो को शेयर भी करना है अपने दोस्तों के साथ ताकि वो लोग भी फ़ायदा ले सकें, है ना। पीडीएफ जो है वो आपको कैसे मिलेगी, कब मिलेगी, कहाँ मिलेगी, किस तरह से मिलेगी, वो सब मैं पार्ट टू में डिस्कस कर रहा हूँ। सौ क्वेश्चन का पीडीएफ है, ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट। लेकिन वीडियो को समझिएगा, इन क्वेश्चंस के समझिएगा ताकि ये आपको हेल्प कर जाए आपके एग्जामिनेशंस के अंदर। ठीक है बच्चे, प्रश्न देखो कि किस राज्य ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2022 के राज्य रैंकिंग सूचकांक में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है खाद्य सुरक्षा के मामले में? ओडिशा पहले नंबर पर, फटाक से लगा दो उड़ीसा। दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश, सेकंड नंबर पर, तीसरे नंबर पर बताओ सर आंध्र प्रदेश। लो जी, तीनों के तीनों पोजीशन हमने बता दी। ठीक है, तीसरे नंबर पर कौन है? आंध्र प्रदेश है। लो जी, सारी बात आप याद कर लेना। चलिए ख़त्म करते हैं वीडियो को। राम राम हमारी, और साथ ही नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, और सारी चीज़ें जो सभी आप लोग मानते हैं उस सब धर्म को लेकर। और आप लोगों से विदा लेते हुए फिर से एक बार कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और इस वीडियो का नोटिफिकेशन, हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप pay your attention on the Gyan with Arun and uh, thank you so much for watching.